मेश राशी और मिथुन अनुकूलता को जान सकते हैं एस्ट्रोलोजी आपको सही जानने और सही चुनने की आजादी देता है यहाँ आपको मेरिज, लाइफ पार्टनर, लव मैटर से जुड़े इंपोर्टेंट डिसीजन लेने में मदद करता है फिलहाल हम मेश और मिथुन की जोड़ी के बीच लव, मैरिज लाइफ और सिक्सूल लाइफ की कमपेटेबिलिटी के बारे में जानेंगे मेश और मिथुन लव कमपेटेबिलिटी मेश आग और मिथुन हवा का रिष्टा जुनून और उत्साह से भरा रहता है इसलिए मेश और मिथुन में जल्दी प्रेम पनप सकता है मेश और मिथुन दोनों स्वतंत्रता और बौधधिक्ता को बहुत अधिक महत्व देते हैं इसलिए दोनों का मैच बहुत अच्छा है मेश और मिथुन प्रेम अनुकूलता के अनुसार यह जोडी एक महान मैच हो सकती है क्योंकि उनके पास बहुत कुछ है उदाहरन के लिए दोनों स्वतंत्रता और बॉध्धिक्ता को बहुत अधिक महत्व देते हैं मेश और मिथुन की जोडी में ये दोनों एक दूसरे को समझते हैं और बहुत उत्साही संबंध साजा करते हैं वे दोनों जीवन का आनंद लेना पसंद करते हैं और सम्बंधों को काफी नया और युवा बनाई रखने के लिए हमेशा कुछ नया करने के लिए तयार रहते हैं मेश और मिथुन की जोड़ी के फायदे मेश और मिथुन में कई चीजें समान होती है इसलिए वे बहतर समय साथ में गुजार सकते हैं मेश और मिथुन की जोडी में दोनों रिष्टों को लेकर पजेसिव होते हैं इसलिए इनका रिष्टा देर तक रह सकता है मिथुन एयर एलिमेंट का हिस्सा है जबकि मेश एक fire sign है हम सभी जानते हैं कि हवा आग को फैलाने का काम करती है मेश और मिथुन के लोग एक दूसरे की मदद के लिए हमेशा तयार रहते हैं मेश के लोग नई शुरुवात कर देते हैं और मिथुन उन्हें आगे ले जाने में मदद करते हैं मेश और मिथुन की जोड़ी के नुकसान मेश राशी के लोग रिस्ट लेना पसंद करते हैं जबकि मिथुन राशी के लोग किसी भी नई situation से जल्दी घबरा जाते हैं ऐसे वे साथ छोड़ सकते हैं मेश राशी के लोग पहले खुद के लिए काम करते हैं इसके बाद वे दूसरों का सोचते हैं मेश का यह व्यवहार मिथुन के लोगों को पसंद नहीं आता है मेश स्पश्ट वादी होते हैं और मिथुन राशी के लोग थोड़े डिप्लोमेटिक मेश को जब डिप्लोमेसी का पता चलता है तो वे रिष्टे से उगने लगते हैं मिथुन जिग्यासु होते हैं और बार-बार मेश से यदी वे सवाल करते हैं तो मेश इससे जल्दी घबरा जाते हैं मेश और मिथुन प्रेम और विवाह की अनुकूलता आग मेश और हवा मिथुन का रिष्टा जुनून और उच्साह से भरा रहता है इसलिए मेश और मिथुन में जल्दी प्रेम पनप सकता है मेश और मिथुन की जोड़ी में दोनों स्वतंत्रता और बौधिक्ता को बहुत अधिक महत्व देते हैं इसलिए दोनों का मैच बहुत अच्छा है मेश और मिथुन प्रेम अनुकूलता के अनुसार यह जोडी एक महान मैच हो सकती है क्योंकि उनके पास बहुत कुछ है उदाहरन के लिए दोनों स्वतंत्रता और बौधिक्ता को बहुत अधिक महत्व देते हैं यह दोनों एक दूसरे को समझते हैं और बहुत उद्साही संबंध साजा करते हैं वे दोनों जीवन का आनंद लेना पसंद करते हैं और संबंधों को काफी नया और युवा बनाए रखने के लिए हमेशा कुछ नया करने के लिए तयार रहते हैं मेश और मिथुन जोडे में उब के लिए बहुत कम जगह होती है वे दोनों साथ में कुछ भी नीरस या बोरिंग काम करने से बचते हैं मेश और मिथुन वर्तमान में रहते हैं और इसलिए उनका अतीत उन्हें ज्यादा परिशान नहीं करता है मेश और मिथुन की जोडी में दोनों के बीच विवाह के बाद सार्थक संवाध होने की संभावना रहती है क्योंकि दोनों ही बात करने के शौकीन है मेश राशी के लोग हमेशा confident रहते हैं और उनका यही nature मिथुन राशी के लोगों को उनकी ओर आकर्शिक करता है मेश और मिथुन सेक्सूल अनुकूलता मेश और मिथुन साहसी और बहुत धिक हैं लेकिन वे एक दूसरे के साथ प्राइवेट समय बिताने के दौरान खूब मस्ती करते हैं मेश बेडरूम में चीजों की शुरुवात कर सकता है और मिथुन इसे आगे तक ले जाने मेश की मदद करता है मेश और मिथुन की जोड़ी में दोनों एक दूसरे के साथ जल्दी बोर नहीं होते हैं इसलिए उनकी सेक्सूल कमपेटिबिलिटी बनी रहती है उनके रिष्टे में उत्सा, पन और मनोरंजन तीनों है जो उन्हें एक दूसरे के लिए बेडरूम में परफेक्ट बनाता है मेश और मिथुन एक साथ कई खोच कर सकते हैं उनके बीच औसत से अच्छी अनुकूलता देखने को मिलती है यदि मेश और मिथुन की जोड़ी में वे एक दूसरे पर भरोसा करते हैं तो वे लगभग कुछ भी सहन करने की क्षमता रखते हैं साफ शब्दों में कहें तो साथी के प्रती समझ की भावना उनके रिष्टे को अटूट बना सकती है दोस्तों अगर आपको ये विडियो पसंद आया तो माइ नेक्स्ट न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें